ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी नाश्ता जो कि हमने बना करके तैयार किया है तो चावल के आटे से। तो चलिए देखते हैं कि ये हमने नाश्ता कैसे बनाया है। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में गाइस। और ये देखिए दो बॉयल्ड aalu हमने ले लिए हैं और ये हमने ले लिया है एक कटोरी चावल, जो कि नॉर्मल घर में जो चावल खाया जाता है बस वही चावल है। और इसको हमने पाँच से छः घंटे के लिए भिगो दिया था। तो देखिए इतना सॉफ्ट हो चुका है कि आप इसका एक दाना तोड़ेंगे लेकर के तो ये अच्छे से टूट जा रहा है। तो इतना सॉफ्ट हमको कर लेना है। ये देखिए, और ये इतना हेल्दी है, बहुत लो तेल में बनकर तैयार होगा, बिल्कुल कम तेल में। तो ये देखिए आटा चावल का फुल कटोरी से दो से तीन चम्मच कम है, तो यानी पौन कटोरी कह सकते हैं आप। तो ये देखिए इस तरह से हमने रखी है कढ़ाई, उसमें डाल दिया है दो से तीन स्पून ऑयल। अब इसमें हम डालेंगे अजवाइन, जिसको हम मसलते हुए डालेंगे, जिससे कि इसकी खुशबू बहुत अच्छी आए। और अब इसमें हम ऐड करेंगे दो से तीन पिंच हींग। हींग से चावल के आटे का जो नाश्ता बनेगा बहुत अच्छा स्वाद आएगा। अब इसमें जितना हमने आटा लिया है चावल का, उतना ही पानी ऐड करेंगे और इसमें आने देंगे बॉयल। तो देखिए आ गया है, नमक डाला है स्वाद के अनुसार। तो उसको मिक्स करेंगे और अब इसमें हम इसकी फ्लेम को करेंगे धीमा और इसमें हम डालेंगे चावल का आटा। वो भी ऐसे डालना है कि इसमें गांठें ना पड़ें, तो इसीलिए हमें फ्लेम को धीमा करना है। अगर गलती से भी थोड़ी सी गांठें पड़ जाती हैं तो उनको अच्छे से तोड़ लेना है, मसल के अच्छा कर लेना है। तो ये देखिए अभी आपको सूखा लग रहा होगा, बट सूखा नहीं है, बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे इसको, सही आ जाएगा। एक बात और गाइस, अगर बाई चांस पानी का अंदाज़ा नहीं मिल पाता है, थोड़ा सा कम हो जाए पानी, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप गर्म पानी लीजिए, थोड़ा सा मिला लीजिए, मिक्स कर लीजिए और डो बना लीजिए। और अगर आपका डो लूज़ हो जाता है, थोड़ा सा पानी ज़्यादा हो जाता है, तो उस पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ा सा चावल का आटा आप मिक्स कर लीजिए, नॉर्मल हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से मसलते हुए हम इसे ढक करके रख देंगे। इतना ठंडा हमें कर लेना है कि हम हाथ से इसको टच करें तो उसको टच कर पाएँ, बिल्कुल ठंडा इसको नहीं करना है। तो ये देख सकते हैं गाइस ठंडा हो चुका है, जिसको कि हम हाथ से टच कर रहे हैं तो हम टच कर पा रहे हैं, मगर बिल्कुल ठंडा बिल्कुल नहीं हुआ है। ये देखिए इस तरह से मसलते हुए हम इसका डो बना लेंगे। तो ये देखिए डो अच्छे से बन करके रेडी हो चुका है हमारा। तो इसको हम एक एयर टाइट बॉक्स में भर कर रख देंगे। तो ये देखिए हमने एयर टाइट बॉक्स में भर के रख दिया है, तो जिससे कि बाहर की हवा इसको टच नहीं होगी, तो ये सूखा नहीं, सूखेगा नहीं आटा। तो अब इसमें फिर से हमने दो स्पून ऑयल डाल दिया है इसकी स्टफिंग के लिए। ये देखिए जीरा पा जीरा धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, ये है थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी वाला, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब इसमें हम डालेंगे नमक और आलू ऐड कर देंगे। नमक स्वाद के अनुसार डालना है और अब हम इसे मिक्स करेंगे। इसकी जो थो टुकड़े हैं वो तोड़ देंगे थोड़े थोड़े कर कर के। बहुत ज़्यादा बड़े जंक्स नहीं रहने चाहिए। अभी ये देखिए हो चुका है तो इसमें हम डालेंगे हरी धनिया। इसमें आप इस जगह पर ग्रेट की ग्रेट की हुई गाजर, मटर, शिमला मिर्च, बंद गोभी गोभी, ये सारी सब्ज़ियाँ ऐड कर सकते हैं। ग्रीन जितनी भी सब्ज़ियाँ हैं, पानी वाली सब्ज़ियाँ ना ऐड करें क्योंकि पानी वो छोड़ देंगे तो फिर वो बन नहीं पाएगी बॉल्स। तो ये देखिए इस तरह से हमने आलू की बॉल्स बना के रख लेनी है। तो ये सारी बॉल्स बनकर तैयार हैं। तो ये देखिए गाइस, इसमें हम उसी कढ़ाई में ले लेंगे पानी जो कि हम ढाई कटोरी ऐड करेंगे। और आप अगर ग्लास के हिसाब से लें तो दो ग्लास पानी ऐड कर लें, क्योंकि हमें इसको स्टीम, इसको स्टीमर एक तरह से बनाना है। जिसके पास स्टीमर है वो स्टीमर यूज़ कर लें, जिसके पास स्टीमर नहीं वो इस तरह का घर में स्टीमर बना लें। तो कढ़ाई देखिए हमने रख दी है और पानी बॉयल करने के लिए, तो उसको होने दीजिए, होने देते हैं। और ये देखिए नींबू के आकार की हमने लोई तोड़ ली है चावल के आटे की, तो उसको गोल करते हुए हथेली की मदद से इसको हम चपटा कर देंगे और फैला लेंगे। तो ये देखिए फैलाने के बाद में ये हम रखेंगे एक बॉल। गाइस थोड़ी सी वीडियो यहाँ पर थोड़ा सा अलग हो गई है क्योंकि नया नया स्टैंड है, ट्राइपॉड है। नया ट्राइपॉड होने के कारण अभी हमें इसे समझ में थोड़ा सा नहीं आया है, इस वजह से थोड़ी सी दिक्कत हो गई है। तो ये देखिए इस तरह से चिकनी स्मूथ बॉल बना लेनी है और ऐसे ही जो हमने भिगो करके चावल रखे थे उन्हीं चावल में बस चावल चिपका लेने हैं। चावल का जब पानी निकाल देंगे तो वो ड्राई हो जाएंगे। तो इसी तरह से देखिए चिपकाने से आराम से इसमें चिपक जाएंगे। तो इसी तरह से हम दूसरी भी बना लेंगे। तो एक तरह से आप समझ लीजिए ये जैसे हम कचौड़ियों में स्टफिंग करते हैं, बस उसी तरह से इस चावल के आटे से हमें स्टफिंग करनी है और स्मूथ बिल्कुल बॉल बनानी है। अगर थोड़ा सा भी क्रैक रह जाएगा तो हम आपको अब आगे चलकर दिखाएंगे कि क्या होगा। तो इसीलिए हमको बिल्कुल स्मूथ बॉल बनानी है। और ये जो हमने भिगोए हुए चावल रखे हैं, इन चावलों को ऊपर चिपका देना है अच्छे से, इस तरह से। ये देखिए अच्छे से चिपक जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ये बिना ऑयल का बनता है नाश्ता, बहुत कम ऑयल से बनता है नाश्ता, जो कि हेल्दी है और टेस्टी भी।
ये देखिए इस तरह से बन के तैयार है हमारे। तो इसी तरह से सारे बना लेंगे हम। तो चलिए ये देखिए, ये चावल जो बच गए थे इनको हम रख लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इनसे हम आगे चावल बना लेंगे। तो ये ख़राब नहीं होते हैं। तो इस तरह की देखिए हमने ले ली है एक चावल छानने वाली छन्नी, ठीक है। इसमें हम लगाएंगे थोड़ा सा घी, देख सकते हैं इस तरह से हमने घी लगा लिया। अब चलते हैं अपना जो हमने स्टीमर बनाया था उसकी तरफ। देखिए पानी कितनी तेज़ से बॉयल हो रहा है और स्टीम निकल रही है। तो ये देखिए गाइस, इसमें अब हम एक एक करके रख देंगे अपने सारे नाश्ते। थोड़ा दूर दूर रखेंगे जिससे कि ये फूलें, तो ये मतलब जो इसके चावल हैं वो पकेंगे तो ये अच्छे से फूलेंगे चावल, तो एक में ही चिपके नहीं, इसलिए अब इस तरह से हम ढक देंगे। लगभग लगभग पंद्रह मिनट के लिए इसको हम कुक करेंगे। पंद्रह मिनट में अच्छे से स्टीम हो जाएगा और पक भी जाएगा। तो देखिएगा चावल हमारा ये हमारा पक चुका है, कुक हो चुका है, पंद्रह मिनट हो चुके हैं। तो इसको ये देखिए हम दिखा रहे हैं आपको। और ये देखिए अगर बाल, अगर हमने जो बॉल्स बनाई थी स्मूथ नहीं होंगी तो इसी तरह से चिटक जाती हैं चावल के आटे की। ये देखिए चिटकी हुई दिख रही है आपको, तो इसी वजह से हमने बोला था स्मूथ बॉल बनाने को। देखिए कितना प्यारा लग रहा है एकदम, चावल जो आया है वो खिल कर आया है। ये देखिए हम एक चावल ले करके आपको तोड़ कर दिखा रहे हैं। ये देखिए बिल्कुल कितना अच्छे से कुक हुआ है हमारा राइस, ऊपर का जो लगा हुआ है और बिल्कुल कच्चा नहीं है। और देखिए मसलने पे मसल रहा है। और ये देखिए फूल के कितने प्यारे आए हैं। तो इनको चलिए करते हैं सर्व। तो इस तरह से हम रखेंगे अपने। ये आप चाय के साथ, मेयोनीज़ के साथ, दही के साथ, जिसके साथ भी पसंद करें खाएं। बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी बनते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो चलिए दिखाते हैं, चलिए दिखाते हैं। तो ये देखिए गाइस हमारे कितने यम्मी और कितने टेस्टी लग रहे हैं। और चावल, एक एक चावल का दाना आप देख सकते हैं कितना खिला हुआ और कितना यम्मी लग रहा है। ये देखिए हम आपको तोड़ कर भी दिखा रहे हैं कि एकदम कुक हुआ है अच्छे से चावल। ये बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है। तो हमारी अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो please like, subscribe and share. मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। बाय।